नमस्कार पशुपालक भाइयों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Farmer Advisor में। पशुपालन के व्यवसाय में एक सबसे बड़ी समस्या है कि हमें कैसे पता चलेगा कि हम अपने पशु को संतुलित आहार दे रहे हैं या नहीं। हर एक पशुपालक ये सोचता है कि हम अपने पशु को अच्छा दाना चारा दे रहे हैं और पशुपालक देते भी हैं, परंतु वो दाना चारा संतुलित है या नहीं ये कैसे पता चलेगा। तो दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे एप्लीकेशन में के बारे में बताएंगे जिससे आपको पता चल जाएगा कि हमने अपने पशु को कितना दाना चारा डालना है जो संपूर्ण रूप से संतुलित हो। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। तो आइए पशुपालक भाइयों, हम आपको फ़ोन की स्क्रीन पर ले चलते हैं। सबसे पहले हम प्ले स्टोर खोल लेते हैं हम अपने फ़ोन में। ये आप देख सकते हैं कि हम प्ले स्टोर खोल रहे हैं। ठीक है, प्ले स्टोर खोलने के बाद हमें इसमें सर्च करना है Feed Chart. ये देखिए Feed Chart सबसे ऊपर लिखा हुआ, हमने ये सर्च करा। ये है वो एप्लीकेशन ICAR यानी कि National Institute of Animal Nutrition and Physiology, उनकी ये जो ऐप है, भारत सरकार की ये संस्था है, उसकी ऐप है। ये ऐप हमने पहले ही डाउनलोड करी हुई है तो इसलिए हमने इसको ओपन कर लिया। अब ये देख सकते हैं किसान भाइयों, इसमें गायें हैं और भैंस हैं। हम दोनों का जो फीडिंग रूटीन है कि उनको कितना हरा चारा देना, कितना सूखा चारा, कितना वो तुम देख सकते हैं। तो हमने गाय का ये कॉलम खोल लिया है। सबसे ऊपर आप देख सकते हैं milk yield litres per day कितना है, हमने इसके अंदर 15 लीटर कर लिया है। और दूसरी जो लाइन है वो लिखा है ग्रीन Fodder अवेलेबिलिटी, यानी कि हरे चारे की उपलब्धता कितनी है। अगर सबसे पहले हम जो सबसे कम है, अगर हमारे पास हरे चारे की उपलब्धता कम है तो उसे करते हैं, तो आप देख सकते हैं जो नीचे Feed की रिकमेंडेशन है वो कंसंट्रेट Feed की है 9.8 किलो प्रतिदिन, हरे चारे की है 2 किलो प्रतिदिन और जो सूखा चारा है वो है 4.5 किलो प्रतिदिन। इसी प्रकार अगर हमारे पास जो हरे चारे की उपलब्धता है वो ना बहुत ज़्यादा है ना बहुत कम है, तब हमें जो दाना चाहिए वो है 6.7 किलो प्रतिदिन, हरा चारा 20 किलो प्रतिदिन और जो सूखा चारा है वो 3 किलो प्रतिदिन। ये हम 15 लीटर की गाय के Feed रूटीन के बारे में बता रहे हैं। उसी प्रकार अगर हरे चारे की उपलब्धता बहुत ज़्यादा है, देख सकते हैं हाई ग्रीन हमने कर दिया है, तो कंसंट्रेट Feed यानी कि दाना हमें चाहिए 4.8 किलो प्रतिदिन, हरा चारा चाहिए 35 किलो प्रतिदिन और सूखा चारा 3.5 किलो प्रतिदिन। इसी प्रकार हम जो दूध उत्पादन है, जैसे अब हमने ऊपर 20 सिलेक्ट कर लिया, उसी प्रकार इसको बदल बदल कर अपने उसी अनुसार देख सकते हैं। अब दोस्तों हमने जो शुरू किया ये भैंस का करा है, हमने जो दूध उत्पादन है वो 9 किलो किया है और उसी प्रकार कम हरा चारे के हिसाब से जो दाना चारा चाहिए वो है 7.4 किलो प्रतिदिन, हरा चारा 5 किलो प्रतिदिन। और मॉडरेट पर अगर हम करेंगे तो कंसंट्रेट चाहिए हमें 6.5 किलो प्रतिदिन, ग्रीन Fodder यानी हरा चारा 15 किलो प्रतिदिन और सूखा चारा 6.5 किलो प्रतिदिन। और अगर हरे चारे की उपलब्धता बहुत ज़्यादा है तो कंसंट्रेट है 5.6 किलो प्रतिदिन और हरा चारा 30 किलो प्रतिदिन और सूखा चारा 3.5 किलो प्रतिदिन। इसी प्रकार आप अलग अलग जो दूध उत्पादन है उत्पादन है उसको बदल बदल कर देख सकते हैं कि आपके पशु को कितना हरा चारा या कितना कंसंट्रेट और कितना सूखा चारा की उपलब्धता है यानी कि ज़रूरत है। दोबारा हम दिखा देते हैं, ये Feed Chart नामक application I C A R N I A P H feed chart, मात्र Feed Chart आप लिखेंगे तो सर्च करेंगे तो आपको ये मिल जाएगी। एक और विशेष बात दोस्तों, ये एप्लीकेशन मात्र एंड्रॉयड पर है, आईओएस पर आपको नहीं मिलेगी, तो आईओएस यूज़र इसको नहीं डाउनलोड कर सकते, उनको ये एप्लीकेशन वहाँ नहीं मिलेगी। हाँ, एंड्रॉयड यूज़र को ये एप्लीकेशन उनके प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। तो आशा करता हूँ कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो।